गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज का वीडियो होगा इलायची के पौधे के ऊपर। और ये जो आप मेरे हाथ में देख पा रहे हैं, ये हमारे घर के रसोई में जो इस्तेमाल होता है वही वाला इलायची है। तो क्या इससे उग जाते हैं इलायची का पौधा? पौधे का केयर, fertilization और कौन से पर्टिकुलर एरिया में इलायची उग सकते हैं अपने गार्डन में, तो ये सब विषय पे आज हम लोग बात करेंगे। तो दोस्तों, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं, इसे सब्सक्राइब कर ले और बगल में दिए हुए घंटी को दबा दे ताकि आगे आने वाले नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहे। तो यहाँ पे मेरा जो सबसे पहला सवाल था, क्या इन दानों से इलायची का पौधा उग जाता है? यूट्यूब में ऐसा बहुत सारा वीडियो दिखाया गया है जहाँ पे इन्हीं बीजों को इस्तेमाल करके इलायची का पौधा उगाना बताया जाता है कि घर में पड़े हुए इलायची को लेके आप इलायची का पौधा लगाइए, वो उसे बड़ा कीजिए वगैरह वगैरह। लेकिन एक्चुअल जो सच है, इन फलों को कच्चे अवस्था में तोड़ लिया जाता है और इसी कारण के लिए कभी भी इन बीजों से आप पौधा नहीं उगा सकते हैं। ये एकदम मतलब आप पकड़ के चलिए, आप घर में ट्राई कर लो, आप हज़ार बार ट्राई करोगे, हज़ार बार फेल हो जाओगे। इसलिए अगर आप अपने घर में इलायची का पौधा लगाना चाहते हैं तो डायरेक्टली नर्सरी से आप पौधे को परचेस करके लाइए और घर में लगाइए। मैक्सिमम 20 से 30 रुपया प्राइस होता है उसका, उससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं। 20 से 30 में आपको आराम से एक इलायची का पौधा मिल जाएगा। जबकि वो पके हुए फल डायरेक्टली आप केरल या बाकी जगह से मंगवा सकते हो, मंगवा के आप घर में अपना बीज से उसको जर्मिनेट करके लगा सकते हो। लेकिन उसका जो ओवरऑल कॉस्टिंग है और जो टाइम लैप्स है ये बहुत ज़्यादा होता है। इसलिए अगर आप इलायची का पौधा अपने घर में लगाना चाहते हो तो डायरेक्टली नर्सरी से परचेस करके लगाइए, इससे आपका टाइम भी बचेगा और पैसा भी बचेगा। दूसरा चीज़, इसका केयर। हम लोग इसका केयर कैसे कर सकते हैं? इसमें बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र का ज़रूरत नहीं, एटलीस्ट इसका ग्रोइंग पीरियड पे तो नहीं, क्योंकि एक इलायची के पौधे को मैच्योर होने के लिए जब वो फल देने के लिए रेडी हो जाता है, मिनिमम चार साल का टाइम लगता है। मेरे इस प्लांट का एज लगभग चार साल हो चुका है और मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि इस साल मुझे इसमें से फल मिल जाएगा, क्योंकि इसका जो भी care tips है मैंने सारा फॉलो किया है। उसमें से सबसे पहले तो ये है कि पहले साढ़े तीन साल तक इसमें सिर्फ और सिर्फ ग्रोथ किया जाता है, मतलब पौधे को नॉर्मली आप छोड़ दीजिए, सिर्फ मस्टर्ड के एक सोल्यूशन महीने में एक बार या मैक्सिमम दो बार। आप जब बाकी के पौधे को डाल रहे हो उस टाइम पे थोड़ा सा इसमें डाल दीजिए और कोई फर्टिलाइज़र इसमें देने का ज़रूरत नहीं। इसे पोरस और रिच ह्यूमस सॉइल बहुत पसंद है, इसलिए मिट्टी बनाने के टाइम पे इसके लिए आप इस्तेमाल कीजिए thirty percent garden soil, forty percent sand और थर्टी परसेंट डिकम्पोज्ड काउ डंग। ये तीन चीज़ मिक्स करके आप इसका सॉइल बना लीजिए। और अगर आपके पास डिकम्पोज पुराना गोबर का खाद नहीं है, आप वर्मी कॉम्पोस्ट या कॉम्पोस्ट से भी काम चला सकते हैं, लेकिन इस केस में मैंने देखा है कि काउडंग कॉम्पोस्ट बहुत बेहतर काम करता है। इसका जो ग्रोइंग हैबिट है वो हल्दी और अदरक का एकदम सिमिलर नेचर का है, मतलब इसका जो रूट है बहुत डीप तक नहीं जाता, ऊपर सरफेस पे रहता है। और एक बात का ध्यान आपको रखना है कि इसे डायरेक्ट सनलाइट बिल्कुल पसंद नहीं, इसलिए आपको हमेशा इसको शेड के नीचे रखना है। डायरेक्टली आप किसी बड़े पेड़ के नीचे अगर इसे लगा पाए तो ये सबसे बेहतर रिज़ल्ट प्रोवाइड करता है। और डायरेक्ट सनलाइट के कांटेक्ट में आने से ये आप देख सकते हो कि ऊपर के जो पत्ते हैं ये थोड़े से जल जाते हैं, मतलब ये डायरेक्ट धूप को बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो इन सब बातों का आपको ध्यान रख के चलना है। और एक चीज़ मैं आपको आज शो कर देता हूँ, इसका एक्सप्लेनेशन मैं अगले वीडियो में दूंगा कि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि हमारे यहाँ पे जो क्लाइमेट है यहाँ पे इसका फल नहीं हो सकता। मेरे गार्डन में ऑलरेडी फूल आ चुका है, अब फल होगा या नहीं ये मुझे नहीं पता, लेकिन फूल ऑलरेडी आ चुका है। तो साढ़े तीन साल के बाद मैंने उसका care tips में क्या-क्या चेंजेस किया था, इन सब के ऊपर अगले वीडियो में मैं डिस्कशन करूंगा। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।